Hello friends and welcome to my channel. मैं हूं अमृता और आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है partition of Bengal यानी कि बंगाल विभाजन। और इस बंगाल विभाजन से जुड़ी हुई जितनी भी इम्पोर्टेंट बातें हैं उसको आज हम जानने वाले हैं, जैसे कि आखिर बंगाल का विभाजन क्यों किया गया था, क्या रीज़न था इसके पीछे। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि कब किया गया और जब ये विभाजन किया गया उस वक्त भारत का वायसराय कौन था और इसके अलावा लोगों का क्या इस पर रिएक्शन था। और लास्ट में हम ये भी जानेंगे कि आखिर क्यों इस बंगाल विभाजन को ख़त्म किया गया और साथ ही साथ ये अनाउंसमेंट किसने की। सो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। Partition of Bengal was announced by Lord Curzon on 20th of July 1905 and took effect on 16 of October 1905। यानी कि जो बंगाल विभाजन की घोषणा थी, जो भारत के वॉइसरॉय थे लॉर्ड कर्जन, उसके द्वारा 20 जुलाई 1905 को की गई और ये जो विभाजन था ये मूल रूप से प्रभावी होने वाला था 16 अक्टूबर 1905 से। ठीक है, हालांकि 1905 से पहले भी ये अटकलें लगाई जा रही थी कि हो सकता है कि ब्रिटिश जो सरकार है वो, अ, बंगाल को बांटते, बंगाल का विभाजन करती, लेकिन जो इस, अ, अटकलों पर जो मुहर लगी वो 20 जुलाई 1905 को लगी, जब भारत के वायसराय लॉर्ड कर्जन ने खुद इसका अनाउंसमेंट किया कि बंगाल का विभाजन होगा और ये जो बंगाल विभाजन है ये मूल रूप से प्रभाव में आएगा 16 अक्टूबर 1905 से। ठीक है friends, now we will discuss the reason of partition, यानी कि इस विभाजन के पीछे का कारण क्या था, आखिर क्यों बंगाल को ऐसे ही बांट दिया गया, क्या रीज़न था इसके पीछे। So Bengal being vast prominence with a significant population was divided to establish a more streamlined and proficient governance structure. यानी कि बंगाल की जो जनसंख्या थी वो बहुत ज़्यादा थी और बंगाल एक बड़ा इलाका था, जिसकी वजह से ब्रिटिश सरकार का कहना था कि वो वहाँ पे सही शासन नहीं कर पा रहे हैं। और ख़ासकर जो बंगाल का जो ईस्टर्न इलाका था, यानी कि जो पूर्वी क्षेत्र था, वहाँ पर जो चीज़ें थीं, जो शासन था, वो काफ़ी उसमें गड़बड़ियाँ हो रही थी। इसीलिए ये ब्रिटिश सरकार का रीज़न था, जो कारण उन्होंने सामने रखा कि अगर, अगर हम बंगाल को बांट देते हैं और बंगाल छोटा-छोटा हो जाएगा तो वहाँ पर, वहाँ पर शासन करना और अच्छे से सब कुछ, अ, मैनेज करना आसान हो जाएगा। हालांकि ये बात कई हद तक सही भी थी, क्योंकि उस वक्त जब बंगाल का विभाजन की घोषणा की गई 1905 में, उस वक्त बंगाल की जो पॉपुलेशन थी वो लगभग 78 मिलियन के आसपास थी। तो नॉर्मल सी बात है कि एडमिनिस्ट्रेशन को प्रॉब्लम हो रही थी और यही रीज़न ब्रिटिश सरकार ने लोगों के सामने रखा, क्योंकि एरिया बड़ा है, पॉपुलेशन ज़्यादा है और शासन करने में दिक्कत आ रही है, इसीलिए हम बंगाल का विभाजन कर रहे हैं। Partition of Bengal was a tactic employed by the British government to implement their divide and rule strategy.
यानी कि ऊपर हमने देखा कि कैसे ब्रिटिश सरकार ने ये कहा कि क्योंकि बंगाल का एरिया बड़ा है, वहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो जाहिर सी बात है कि एडमिनिस्ट्रेशन को प्रॉब्लम आ रही थी वहाँ पे शासन करने में, इसीलिए वो बंगाल का बंटवारा कर रहे हैं। अगर बात यहीं तक होती तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती शायद, लेकिन प्रॉब्लम इसलिए बढ़ गई क्योंकि जो ब्रिटिश सरकार थी उसका हिडन एजेंडा, क्योंकि जो बंगाल को बांटने का असली रीज़न था वो शासन यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन को सही करने का नहीं बल्कि बंगाल को बांटने का था और अपनी फूट डालो और राज करो को जो नीति थी उसको अमल में लाने का था। मैं बताती हूँ हुआ क्या था। 1905 आते आते जो बंगाल था वो राष्ट्रवादी आंदोलनों का केंद्र बनते जा रहा था। धीरे धीरे बंगाल से अलग अलग नेता सामने आ रहे थे जो लोगों को समझा रहे थे कि कैसे जो ब्रिटिश सरकार है उन पे दबाव डाल रही है, उनका शोषण कर रही है और उन्हें कितना परेशान कर रही है और उन्हें चाहिए कि वो अपने राष्ट्र के लिए आवाज़ उठाएं। तो आइए अब देखते हैं कि आखिर उस बंगाल विभाजन की मुख्य बातें क्या थीं, आखिर क्या लिखा गया था उस बंगाल विभाजन में। सो बंगाल विभाजन में क्या किया गया कि ब्रिटिश सरकार ने जो पूरा का पूरा बंगाल प्रेसिडेंसी था उसे दो हिस्सों में बांट दिया। एक हिस्सा पूर्वी क्षेत्र जहाँ पर बेसिकली मुसलमानों की संख्या ज़्यादा थी और जो इसके उल्टा जो पश्चिमी क्षेत्र था यहाँ पर हिंदुओं की संख्या ज़्यादा थी। यानी कि उन्होंने भाषा और धर्म के आधार पर बंगाल का बंटवारा कर दिया दो हिस्सों में। साथ ही साथ ये बंगाल का पश्चिमी इलाका जहाँ पर हिंदुओं की संख्या ज़्यादा थी, इसकी राजधानी उन्होंने कलकत्ता यानी कि कलकत्ता को बना दी और जो मुस्लिमों का जो बहुल क्षेत्र था यानी कि जो ये पूर्वी क्षेत्र था इसकी राजधानी होने वाली थी ढाका, वो ढाका जो आज बांग्लादेश की राजधानी, ठीक है। साथ ही साथ एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर हमें नोट करने की ज़रूरत है, वो ये है कि ये जो पश्चिमी इलाका है जहाँ पर हिंदुओं की संख्या ज़्यादा थी, यहाँ पर हिंदी और ओडिया बोलने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा थी, जिसकी वजह से वो लोग जो बंगाली बोलते थे वो बंगाल में रहने के बाद भी जैसे ही वो पश्चिमी हिस्से में बंटवारा करके आए वो यहाँ पर अल्पसंख्यक हो गए, यानी कि उनकी संख्या कम हो गई, जिसकी वजह से जो बंगाली लोग थे, जो बंगाली बोल रहे थे, वो भी इस बंगाल विभाजन का पुरजोर विरोध कर रहे थे, ठीक है। यानी कि मेन बात ये थी कि उन्होंने बंगाल को दो हिस्सों में बांट दिया और जो बेस रखा, जो आधार रखा, वो धर्म रखा, भाषा रखा, ठीक है। उन्होंने हिंदुओं को एक क्षेत्र में कर दिया और मुसलमानों को एक क्षेत्र कर दिया। दोनों प्रांतों के लिए, दोनों क्षेत्रों के लिए अलग-अलग राजधानी भी बना दी। इस क्षेत्र की राजधानी थी कलकत्ता और इस क्षेत्र की राजधानी थी ढाका। साथ ही साथ एक और बात हमें यहाँ पर याद रखनी है कि जब ये बंगाल विभाजन हुआ तो उस वक्त वहाँ पर बिहार और उड़ीसा भी इसका हिस्सा थे और ये जो ईस्टर्न यानी कि जो पूर्वी क्षेत्र था इसमें आसाम को भी शामिल किया गया था, ठीक है, ठीक है। सो ये है बंगाल विभाजन जिसमें उन्होंने पूरे बंगाल का बंटवारा कर दिया।
The announcement of the partition sparked political unrest and protest throughout throughout the Bengal. यानी कि जैसे ही 20 जुलाई 1905 को लॉर्ड कर्जन ने इस विभाजन की घोषणा की तो लोगों को समझ आ गया कि ये भाषा और धर्म के आधार पर हमें बांट देंगे, जिसके बाद वो देश की एकता को ख़त्म कर देंगे। इसकी वजह से बहुत इस विभाजन का विरोध करना लोगों ने शुरू किया। ब्रिटिश सरकार के पास बहुत सारे लेटर्स भी लिखे गए कि इसको रद्द किया जाना चाहिए और लोगों ने जो विदेश से आने वाली चीज़ें थी, जो फॉरेन गुड्स थे, उसका भी बहिष्कार करना शुरू किया। और साथ ही साथ 7 अगस्त को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की भी शुरुआत की गई, जहां पर ये बात सामने रखी गई कि हम अपनी स्वदेशी चीज़ें, वो चीज़ें जो देश में बनाई जाती हैं, चाहे वो खादी के कपड़े हों या फिर और भी कई चीज़ें हैं, हम उनका इस्तेमाल करेंगे और जो विदेशी चीज़ें हैं उनका बहिष्कार करेंगे। साथ ही साथ इसी मौके पर रविंद्रनाथ टैगोर जी ने अमार सोनार बांग्ला जो गीत है इसकी रचना की, जिसके ज़रिए उन्होंने इस बंगाल विभाजन का विरोध किया। और ये जो अमार सोनार बंगला जो गीत है, ये बाद में जाकर बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत भी। Indian National Congress strongly opposed the partition of Bengal, observing it as a divisive move along communal line. या, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भी इस बंगाल विभाजन का पुरजोर विरोध किया, क्योंकि वो मान रहे थे, वो देख रहे थे कि कैसे सरकार सांप्रदायिक आधार पर लोगों को बांटने की कोशिश कर रही है। After six years, partition of Bengal was annulled by King George V in 1911. यानी कि बंगाल विभाजन के छः साल बाद जब इंग्लैंड के महाराज किंग जॉर्ज पंचम यहाँ आते हैं, तब इस बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया जाता है, निरस्त कर दिया जाता है। और ऐसा इसलिए किया जा रहा था क्योंकि 1905 से 1911 तक लोगों ने बहुत मात्रा में विरोध किया, विद्रोह किया और वो देख रहे थे कि उन्होंने इसलिए किया था ताकि वो राष्ट्रवादी आंदोलन को रोक सके, लेकिन इसका उल्टा हो रहा था। लोगों ने जो विदेशी चीज़ें थी उसका बहिष्कार करना शुरू कर दिया। लोग सरकार के पास बहुत मात्रा में लेटर्स लिख रहे थे, पिटिशंस डाले जा रहे थे। तो आखिरकार छः साल बाद जब 1911 में लॉर्ड पंचम जो इंग्लैंड के महाराज थे, सम्राट थे, जब वो इंडिया आते हैं तब वो इस बंगाल विभाजन को रद्द कर देते हैं। ठीक है, साथ ही साथ और एक इम्पॉर्टेंट बात आप यहाँ याद रखेंगे कि जब बंगाल विभाजन हुआ, जब उसकी घोषणा की गई, तब उस वक्त भारत के वॉइसरॉय थे लॉर्ड कर्जन। लेकिन जब इस बंगाल विभाजन को निरस्त किया गया, इसका अंत किया गया, उस वक्त भारत के वॉइसरॉय थे लॉर्ड होर्डिंग। ठीक है, सो आज के इस स्टोरी में इतना ही। आई होप आपको बंगाल विभाजन से रिलेटेड जितनी भी डाउट्स होंगे वो सब क्लियर हो गए होंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।